इसका नाम अभी है अभी राम श्राप है या वर्दान पता नहीं पर बश्पन से ही जो भी पढ़ता है उसे याद रखने के लिए से ज़ादा मेहनत नहीं करनी पढ़ती ही जिरक्फ, ही जिरक्फ, ही दिखाना, ठाइम खतम हो रहा है कुछ भी नहीं दिखाई दिया तुने जिरक्फ कहा ना, इतना ही देखने मिलेगा जनरली क्लास्रूम में सब गलती करके मार खाते हैं और ये है कि सर, अलजेब्रा इस एन अरबिक वर्ड, नट लैटिन, इट मेंज रियूनियन औफ ब्रोकन पार्ट्स इस तरह दुनिया और खुद के बीच का फासला कम करने के लिए ये बच्पन से ही कोशिश कर रहा है देखा, दूद पत्थर पीता है, भगवान नहीं, इसी को कैपलर रियक्शन कहते हैं ये सब तो पागल है लोगों के विश्वास पर सवाल उठाने के लिए खुद को सौकरिटीज समझते हो दिमाग और शब्दों के बीच में फिल्टर रखना सिखो माइंड और सच को फिल्टर करेंगे तो वो जूट होता है मतलब जूट बून उसके लिए मुझे सजा दे रहे हो पापा इनका नाम मिस्टर देशरत है अभी की माँ गुजर जाने के बाद उसे मा की कमी महसूस ना हो इसलिए उन्होने कमला से शादी की इनके पती के गुजर जाने के बाद अपनी पेटी को पिता की कमी महसूस ना हो इसलिए इन्होने दशरत से शादी की इसकी सौतेली मा है ना इसलिए इसकी सारी प्रॉब्लिम्स की जड़ यही है क्या है यह दशरत एक एवरेश ग्रूप बून गैजिट ऑफिसर है यानि अपने मूँ से रिश्वत ना मांग कर खुद सामने वाला अपने आप से ही रिश्वत दे दे इस तरहां उन्हें काम करना पसंद है क्या हुआ? पैसे चाहिए क्या? आज से मैं जो खाना खाता हूँ और यहां रहता हूँ उसकी फी कहां से मिले पैसे? आज से मैं करप्शन फ्री हूँ इस तरह अपने पापा के साथ बिगड़े हुए संबंध और निराशा को किताबों पर निकालते हुए वो आएस से लेकर अमेरिका की M.I.T. तक हरे एक्साम में काम्याब हुआ तेश के सारे एक्साम देते हुए टाइम वेस्ट करने की बजाए किसी एक एक्साम पर फोकस करता तो पास हो जाता ना? इन एक्साम्स में वो पास नहीं होगा यह तुम्हें कैसे बता? मतलब clarity नहीं है ना? यह उसने खुद के लिए लिखा है और यह सारे उसने अपने एहंकार के लिए लिखे है उसके पास तो clarity है पर उसके आस-पास की दुनिया में कोई clarity नहीं है ओए वोट किसे दिया? आपको ही दिया भई? हाँ चोटू बुझे देने वाला था ना आपको ही दिया भए आप किसको वोट देने वाली है विशाखा बानी पार्टी को पैसा कितना दिया है पाँच हजार अच्छा तो आपके CM ने कुछ नहीं दिया किया CM ने भी दिया है 10,000 दिये हैं उस हिसाब से वोट उनी को देना चाहिए पहले उनको दो बार वोट दिया है दीदी ने नई पार्टी बनाई है देखते हैं वो जीतेंगी तो क्या देंगी अरे वाह आप तो कितनी होशियार है हम वैसे रिटायर आयास ओफिसर राम प्रकाश अच्छे पड़े लिख हैं आप उन्हें की वोट नहीं दे रही है उन्होंने हमें सो रुपए भी ने दिये नलाइक कहीं का उन्हें वोट दे के क्या होगा हम यह हाल है पैसा नहीं दिया तो हार पक्की है लेकिन पैसा दिने पर भी जीतपकी नहीं है मतलब पार अफ डिम तुमने अल्रेडी वोट दे दिया, जाओ इंक है क्या? नहीं फेस मैच वा? हुआ मतलब, मेरा वोट क्लियर ले रिख वाया है ना? अलो, ये वोटिंग बूत रेक्ट है, सब अपने घर चले जाए है रुक जाओ, रुक जाओ, कोई वापस मज जाना ये क्या पागलपन है? रुल के मुताबिक तुम्हारा वोट मिस होता है तो, टेंडर बैलेट पर साइन करना पड़ता है, हट जाओ मेरा वोट मिस नहीं हुआ है, क्लियर ली रिख हुआ है वोटिंग कैसे हो सकती है? वोटिंग रोकने वाला तू कौन है? ये पूछने वाले तुम कौन हो? पोलिंग ओफिसर हो? नहीं ना? जाओ कौन है भी? कंसर्ण पोलिंग ओफिसर को बुलाईए, तब तक वोटिंग बिलको नहीं होगी क्या प्रोब्लम है? हो, तो आप ही हो वो कंसर्ण पोलिंग ओफिसर इस बार कौन सी पाटी ने पैसे दिये हैं? ए, पागलपन दिखाने की जरूद नहीं है टेंडर बैलेट पे चुपचाप साइन करो और निकलो टेंडर बैलेट पे मैं सिगनेचर क्यों करूँ जब क्लिरली मेरा वो ट्रीक हुआ है और कितने वो ट्रीक हुए है, क्या पता? इस बूत को रोकना ही होगा बढ़ा मत्यार, यहां से निकल लेते हैं, चले ले मैं क्या कर रहा हूं मुझे पता है, तुझा यहां से ओई, क्या कर रहा है बैं तूप पता है, यहां पता है क्या पता है क्या पता है? कुछ नहीं, इसका वोट मिस हुआ बोलकर पोलिंग रोपने की कोशिश कर रहा है इस नहीं हुआ है, मेरा वोट रिग हुआ है एए, वोट रिग हुआ है, तो बैलेट पे दस्थिकत करके जाओ यहां से यहां पे लफ़रा मत करो वोट रिग हुआ है यह सुनने के बाद, अपका रियक्शन इतना ही है अगर लॉजिकली कहूँ न, तो सिर्फ इस एक बूट को नहीं, सारे इलेक्शन को रोखना चाहिए यह बात यहां नहीं, इलेक्शन कमीशन में जाकर करो हाँ, मैं वहाँ भी बात करूँगा एक बूट के रिग होने में और मिस होने में बहुत-बड़ा फर्क है लॉजिकली एक भी वोट अगर रिग होता है न, तो उसे डिमाक्रासी नहीं कहते अगर एक मडर को गलत नहीं माना, तो सो मडरस भी गलत नहीं होगे यहां एक ही वोट रिग हुआ है, इसकी क्या गारंटी है, यह पूरा भूत रिग नहीं है, इसकी क्या गारंटी है, अंड्रेट पर्सेंट रिगिंग फ्री इलेक्शन हिस तफ वेरी फांडेशन आफ एनी डिमाकरसी, इंचाज होने के नाथे, इस भूत को तो डिस्कौलिफ यहां से, वरना अर्बन नकसल के नाम पर सब को अंदर कर दोंगा, तुम्हें पता है इसका मतलब, तुम्हारा M.I.T. एडमिशन, अमेरिका का ड्रीम्स सब परबाद हो जाएगा, निकल जाओ यहां से, शर्म नहीं आती ऐसी बात करते हुए, कलेक्टर के तोर पे, आप इ उन्हें अरेस्ट करना चाहिए, जिन्होंने पुलीस के होते हुए भी हम पर हाथ उठाया, अर्बन नेकसल्स तो वो हैं, जिनकी रक्षा करते हुए, आप हमे धमकी दे रहे हो, तुम्हें के लिए इमोशन को किनारे रखके बात करते हैं, आओ, तुमने सही कहा, मुझे शरम नहीं आती, मुझे नहीं बलकि तुमारे बापा और पॉलिस को भी नहीं आती, पॉलिटिकल लीडर्स के दवाब में रहने वाले सिविल सर्वेंट्स को कभी नहीं आएगी अभी तुमने कहा न उन गुन्डों में और हमें कोई फर्क नहीं है जोटे इस देश में हर कोई एंजिनिरिंग पर कितना मिलेगा मेडिकल में कितना मिलेगा एंबिये करने पर कितना मिलेगा इस तरह से हिसाब लगाते हैं लेकिन आईएस बनने वाला सिर्फ देश का कितना भला होगा ऐसे सोचता है पर सेलेक्शन के छे मेंने बाद ही जैसा तुमने कहा बिना शरम के जीने की आदत बना लेता है बाहर से पत्थर मत फेको कभी अंदर आकर देखो तब पता चलेगा ये बूत विशाखा वानी का है डिस्कॉलिफाई करना मश्किल है ऐसा करना तुम्हारे लिए रिस्क है सो इस वन साइड वार में लाइफ बरबाद मत करो फ्लाइट लो और निकल जाओ देख रफ्ते में अमेरिका जाने वालिया इन सब जंजटों में मत पड़ो वैसे भी भागने वाले को देश के वारे में बोलने का हक नहीं जाओ एई किसी ने कुछ कह दिया तो क्या जोश में आकर अपनी जिंदगी बरबाद कर लेगा मेरी बात मान नीचे आजा M.I.T. छोड़ कर I.S. में आकर क्या हासिल कर लेगा जिद की वज़े से किसी के हाथों मारा जाएगा या फिर हवालात पहुंच जाएगा या अमेरिका चला जाएगा और मैं शांती से जिऊंगा बहुत खुश था तौरा पढ़ने लेगा फिर इसे जरा समझाओ इसको I.S. की इंटर्व्यू में तीन में से कोई एक ही सेलेक्ट होता है ना जी शायद ये फेल भी हो सकता है अब अभी से इतनी चिंता क्यों कर रहे हैं बहुत होश्यार मेंस एक्जाम में 500 में एक पास होता है जिसे इसने पास कर लिया है अब इसके लिए इंटर्व्यू कौन जी बड़ी बात है तुझे अपने फैसले पर अफसोस होगा नीचे आ जाना बेटा अफसोस होने तक अपने तरीके से जीने दीजिए मिस्टर दश्रत 25 साल का हो चुका हूं मेरे जिन्दगी मुझे जीने दीजिए पांच साल की उम्र से तु यही तो कर रहा है फ्लाइट मिस हो जाएगी नीचे आना पापा अब बस भी करो उड़के जाएगा तो भी फ्ला है लोग मिस्टर दश्रत इस दुनिया में सबसे अच्छी तरह से मेरे बारे में जानने वाले आप ही हो टाइम पर टिकेट कैंसल किया होता तो एक लाग रुपए बच्चा थे अब उसे मेरे अकाउंट में मत जोड़ते ना अगर तुझे अमेरिका नहीं जाना है तो घर में मत आना आप इसे घर से क्यों निकाल रहे हैं यह अपनी मर्जी से पला बढ़ा है और अब अपनी मर्जी से जीना चाहता है इसे हमारी ज़रूरत ही क्या है सुन भाई अपना पेंठाउस रेंट पर देगा कम से कम मा पापा तो नहीं होंगे पांच अजार एक्स्ट्रा दूंगा बहुत फिक चुका है चल अबी वो बैग भी उठा ले वो फासा तीला पर खड़े होकर सिम्बा को ना मुड़कर देखके भाग जाने को बोला था पर मुसफा भी तो भाग सकते थे सिम्बा को बचाने के लिए दुश्मनों से लड़ाई करनी थी ना डाडी को देखके 24 दिन हो गए है आंटी फोन भी नहीं किया उन्होंने डाडी जहां गए है ना वहां सिगनल नहीं है इसले कॉल नहीं किया तुम डाडी को जितना मिस कर रही हो ना उतना ही डाडी भी तुम्हें मिस कर रहे होंगे इधर देखो, तुम अगर अच्छे से स्कूल जाओगी ना, तो डाड़ी आ जाएंगे माइरा, हाई, एनी न्यूस? नो पुलीस ने क्या कहा? एज यूजवल, कह रहे हैं कि ढूंड रहे हैं ओ गॉड तुम्हें हॉस्पिटल से कोई क्लू मिल पाया कि अभी तक? नाथिंग, यार, इन लेट इनो, इफ आ फाइंड एनीफिंग ए, माइरा, माइरा हाँ तुम्हारे भाईया के मिसिंग होने से इसका गई कनिक्शन है या नहीं बता नहीं पर जिस दिन वो गायब हुए थे, कुना नाम का एक गुंड़ा पर उन के पास कांसल्टेशन के लिए आया था नर्स ने मुझे बताया क्या यही लोग तंत्रे? पिछले हफ़ते हुए मतदान में बूत ओपन हुए एक घंटे के अंदर ही अपना वोट रिग होने वाली युवक का सवाल पूछना गलत है क्या? सवाल गलत सही का नहीं है एक वोट के चूप जाने से सारी विवस्था को दूशी ठहराना ये गलत है विवस्था के बारे में प्रैक्टिकल नॉलेज ना रखने वाले ऐसे मूर्ख अगर देश छोड़ कर चले जाए तो ही बहतर है विवस्था के खिलाफ खड़े होने वाले हर इंसान को एंटी नेशनल कहकर उन्हें देश से भगाने के लिए देश कोई उनके बाप की जागिर नहीं है कुछ युवक्का यही कहना है देश में रहते हुए सिस्टम से लड़ने पर फायदे की जिगे नुकसान हो जाता है अरे आखिर है कहां पर न्यूज हां अरे अचानक से फैली हुई न्यूज है यह हां बता ना सच बोल तुने जगड़ा किया ना बोल तुनी रहा नहीं छोड़ों की दी रुको पता जूट बोलने लगा है तु बोल सच बता मुझे क्या किया तुने रुको क्या जानवरों की तरा मार रही हो यह क्या बात हुई क्या हुए इसी से पूछ लो क्रिकेट कहलते हुए नाक की हटी तूट गई है और इसने स्कूल में जगड़ा भी किया है जब तक मैं नहीं जाओंगी इसकी स्कूल में इंट्री नहीं है स्कूल बस वाले ने अभी बताया तो क्या इसकी जान लोगी तर्रेज कहीं और नहीं और कि माबाप के रूप में घर में होते हैं तू बहुत अच्छी नसियत दे रहा है उसे तुम जाओ में जाओंगा इसके साथ ठीक है तुमी जाना मामा जो हो हम घ्ट श्यूस्त हुआ है श्यूसमेज सर यस्वेज कम एं यसव आपका बेटा है ये आपके बच्चे हैं इनकी बुवा हूं मैं इसका मामा हूं बोलिये what's the problem I love you if you love me circle yes if you don't circle no hello मैंने तुम्हें लव लेटर नहीं दिया है तुम्हारे भांजे ने मेरी भातीजी को दिया है तो अब बताईए अब मैं क्या करूं क्या पूछ रहो क्या करें चाटा मारो इसके गाल पे उसे चाटा लगाओंगा तो इसकी फिलिंग्स मर जाएंगी क्या shameless thing excuse me आपके एक्सेंट से लगता है कि आप अमेरिका में पली बढ़ियो यह इस पर सरकल कि इसने बनाया तो यह देखकर इसने इसकी नाख फोड़ दी और इसने उसकी नाख फोड़ दी है ना पीट को मारने वाला मैं नहीं What a shame इसमें shame फिल करने जैसा कुछ भी नहीं है उनके मन में जो लव है वो अलग है और आपके मन में जो लव है वो अलग है बच्चों के नजर में लव का मतलब है सिर्फ पसंद बच्चे अपनी बढ़ती उम्र में हर कदम पर एक नए relationship के बारे में सीखते हैं उन्हें हम जितना प्यॉरली देखेंगे वो भी उतना ही प्यॉरली देखेंगे सुनो आरिया आंटी को sorry बोलकर फिर कभी प्रिया से बात नहीं करोगे प्रॉमिस करो I am sorry Long wait Pete, Aria को तुमने मारा है इसलिए तुम sorry बोलोगे एक मिनट आप क्यो sorry बोल रहे हो ऐसे गधों को एक टांग पर पूरे स्कूल में दोड़ाना चाहिए वरना हर लड़का हर लड़की को love letter देता फिरेगा हमारे स्कूल में इस तरह सब के सामने पनीश करने के वज़े से ही वह ऐसा करते हैं इन्हें तो love शब्द का मतलब भी नहीं पता है प्लीज इन्हे छोड़ दीजे सर No no I won't accept this settlement Right now I am suspending this boy with immediate It's okay sir I am withdrawing my complaint Priya, Pete, come let's go Okay Sir आप अप अपने घर के frustrations स्कूल में लेकर मत आई है Thank you sir Let's go Arya Excuse me My name is Abhi Hi, Myra Don't ask you, we can tell you a little time Excuse me I mean You are with me with Bhatiji and I can spend time with your children Oh Sure Okay, please What do you want to talk? What do you want to talk? You are not Hindi He is, but he doesn't like it Oh my girl How did you learn so good Hindi? My father Oh Oh Okay What do you do? What do you do here? And how long will you stay here? My auntie is a music student of Tiniti College My auntie is a music student of Tiniti College Daddy's research center He will go back to his dad's research center He will stay here He will stay here After that, America will go to America Oh So It's an ordinary place Okay Okay I will solve a small puzzle You are a girl And this is a girl How do you do this?" So How will the races get so small? Huh It's so simple My grandpa is Indian My grandpa is an American That's all So simple पर मेरी मम्मी मर गई अरे मेरी गुडिया I'm so sorry, बेटा Hi, your nephew is a smart boy They are such well-mannered kids Thank you I'm so sorry about their mother Thanks for your concern Sunay, you're a music student If you want to study about local music or go to tellur, I'll take you Sure, of course, we'll catch up This is my fiancee's call I need to take this I'll see you around Come Hi, yeah, I'm good How are you? Why are you? Auntie didn't ask me about anything You were asking me So what did you tell me? I was studying in MIT, and I was studying in Delhi and I told you to go to Delhi I told you I told you help me Look up Let my glaube Come Let me let's just do it Come Go Let me Let me Go आंध्रा समाज पार्टी से अलग होकर आंध्रा प्रचा पार्टी की स्थापना कर पहले चुनाओं में ही सबर्दस जीत हासिल करने वाली श्रीमती विशाखावानी को देश के कोने-कोने से प्रांधिय पार्टी का अभिनंदन मिल रहा है यहां ऐसे हालातों में केंद्र में ज्यादा मेजारिटी से जीत हासिल करने वाली इंडियन डेमोक्रिटिक बार्टी को हमारा साथ नहीं मिलेगा ऐसा सबस्ट किया विशाखावानी श्रीमती विशाखावानी जी के बेटे कई कलूरी MLA विश्नु वर्धन को गवर्नर रमाक लोक तंत्र के चार स्थम्प क्या-क्या है सरकार को चुनने का हक जनता का है मिजॉरिटी रूल्स चुनी जाने वाली सरकार को जाती और धर्म का भेदभाव किये बिना सारी जनता का पालन एक समान करना चाहेंगे कानून और निया विवस्था को दबाव में आए बेना इमानदारी से काम करना चाहेंगे नई सरकार के आते ही राज्य में नौ कलेक्टर्स, छे एस्पीस और दो जज़िस की बदली हो गई है जितने भी मर्डर्स हैं, करप्शन्स हैं, उनके बारे में तीन साल में सूच लेना आखरी दूस साल में वोट दिलाने वाले यूजनाओं के बारे में सूच सकते हैं वोटर छोटे बच्चों जैसे होते हैं सुबह पिटाई करो और शाम को एक बिस्किट का टुकड़ा फेग दो तो खुशी से उचल जाते हैं पूर्वा मुख्मंत्र के इशू किये गये सारे कॉंट्रेक्स कलब थे सो वो सारे कॉंट्रेक्स रत कर रिवर स्टेंडर चारी किये जा है मैडम अब तक 30% इन्वेस्ट किया है अब कैंसल करेंगे तो हमें कंपनी बंद करनी पड़ेगी अगर ऐसा हुआ तो नई कंपनीज भी इन्वेस्ट करने की हिम्मत नहीं करेंगे लाखों लोगों की नौकरी चली जाएगी एकोनॉमी भी डाउन हो जाएगी आप लोग सिर्फ अपनी कंपनी के बारे में सूचिए एकोनॉमी के बारे में सूचने के लिए हम है अब क्या करें आप ही बदाईए मैडम उस पार्टी के लिए जू किया वही किजिए वाक मत विद्या व्यापार पेशा जैसे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना होगा गुना भाई आया है अरे अंदर लेकर आना चाहिए था कॉफी पी लेते अगर हर जगा कॉफी पेंगे तो पेट खराब हो जाएगा पैक्टरी में कितने लोग काम करते हैं पांच हजार लोग महिने का कुल पगार कितना होगा कम से कम तीन करोड तो वो तीन करोड इस अकाउन में डाल दोगे तो वर्कर्स को पगार हम देंगे सरकार को लेने वाले हर जरूरी फैसले में जनता की राय लेनी चाहिए जैसे प्लेबिस साइट्स मर्डर भी करना हो तो सोच समझ कर करना होगा तब ही अपोजेशन डिफेंस में आ जाएगी किसानों की इच्छा के मताबिक एडुरू कोड तक तेलरू के आकरमन को रत करने का पिछली सरकार ने कोड से ओडर ले लिया है सुप्रीम कोड की आदेश का मान ना रखते हुए मुडरू कांटूर तक तिलरू पर आकरमन कर मचली का व्यापात कर सकते हैं एसा राज्य सरकार ने विवाद स्बत जियों जारी किया है इस जियों की वज़े से मत्याकार खुशी मना रहे हैं तो दूसरी और वही की आसपास के किसान विरोध कर रहे हैं अब तक जो हमारे उपर हमले हुए हैं उससे हमारी जिन्दी की बरबाद हो चुकी है हम चिला कर कह रहे हैं तो वापस नए आतिक्रमन की क्या बात कर रहे हैं अगर वो इलेक्शन जीते हैं तो वो क्या सोच रहे हैं कि वो कुछ भी करेंगे हैं इस जीयों से बादित किसान होने के नाते, इस महने के सोला तारिक को सारे चिले में बंद का ऐलान करता हूँ. देख रहा है इनकी हालत, गवर्मेंट का बदलना यानि पुराने गुंडे अंदर जाकर नए गुंडों का बहार आना है. ये ग्रब रेविश के दिन आकर नकली डॉकिमेंट्स दिखा कर जगा मेरी ये बोल रहे हैं, क्या हम पागल लगते हैं क्या? इतने सारे एक्जाम्स को लिख चुका है, अब इंटर्विव कली भी इतनी सारी बुक्स पढ़ना है, इंटर्वियों केली कोई सेपरेट सिलाबस नहीं होता, इसलिए इतनी बुक्स पढ़नी पढ़ती हैं, अब समझा ना तू, क्यों मैं ऐसे टॉर्चर एक्जाम्स नही अब तू बना रहा था ना, इसलिए मैंने सोचा, सीधे घर बनने के बाद हला बोलने के लिए इंतजार करते हैं, फेकी जगा को दो लोगों को बेचनी के लिए वो कोई पागल नहीं है, मेरी जमीन पर घर बनाकर मुझसे जबान लड़ा रहे हैं तू, हमारी जंदगी से मैसे भी खेती दूद कर चुके हो तू, दिन रात मेहनद कर बना इस घर को भी तूम चीनना चाते मुझसे, बरबाद हो जाओंगे तूर, बरबाद हो जाओगे, औररिजिनल दोक्मेंट्स दिखा हो, Health नहीं, हे देखो, ओरिजिनल दोक्मेंट्स,étais चाहा है, तो उठाय तो आथ काट दूंगा तेरे डॉक्वेमेंट से तो जाकर कोट से औरर लेकरा कोट में जाने की जुरूरत तुम्हें दिखाए तो तू यहां पर कैसे? रिश्टेदार है क्या? तुम्हारे डॉक्यूमेंट में सवे नंबर दूसरा है हाँ, वो जब मैंने खरीदा तब बदल गया बदल गया तो कोर्ट में जाने की जुरत तुम्हे है एक लेगल प्रॉपर्टी में जबरदसी गुसने के जुर्ण में अगर मैं तुम्हें मार भी तू तो भी वो जुर्ण नहीं है भाई कहां से है, पता लगाओ रे तुम्हारा क्या है बुडिया, अब किसके आरती उतारना चाहती हो चल निकल बुड़े कोई कोट का ओडर मांग रहा था ना, कोट खुद आ चुका है देखने में तो लगता है कि किताबी कीडे हो तुम जैसे कीडे जब तक किताबों में रहते हैं, तब तक ही सुरक्षित हैं बाहर निकल कर बेकार की चीज़ा में टांग अड़ाएंगे तो हमारे पैरों के नीचे गिर कर कुछले जाते हैं जाओ, अपने किताबों में जाकर छुप जाओ बेकार में पैदा होकर बेकार में बढ़ रहा है तु सहीगा पैदा होते ही छूरी हाथ में लेकर बेकार में टांग अड़ाने वालों को मारते हुए बढ़ा हुआ हूँ जान बड़ी नाजुक चीज है रहे गुफ करते ही बुच चाती है हेड लाइट नीचे कर हेड लाइट नीचे कर बूलाना कौन है रहे तू है पता कौन है तू हमारे बीच में कोई प्राबलम है तो हम सॉल्फ करेंगे ना अपना हीरोजम जाकर अपने बाप के बास दिखा एक प्लोट पर दो सर्वे नंबर्स दो प्लोट जैसे बंपर आफर देकर हमारी जिंदीकी को मिट्टी में मिलाने वाले तुमारे बाप जैसे ओफिसर्स ही हैं जाकर अपना धर माह दिखाओ जाओ यह जाओ ना तु इन सब के बीच में क्यूं फसने जाता है यार भाई वो चाकू अंदर रखो हम आपस में बात करते हैं ना बात करने जैसा कुछ नहीं है रहे है उस तेलरीक ऊपर कुछ बंद का एलान किया था ना उसे पीछे ले वरना तुझे मार कर तेरी ही बीवी के मौpen प्ले कर तो — ऋहारा सब ë साका एलो? है टू लहारा सब दोमास सबमात तरहा है? किसे बात कर रही है? बात का आफ है? किन पतलता को और को तुम consume लेैं है? और है, करता है गला! यह रह exits नहारा. इसा यह इए पत पूर ला具श बहां क्या t य इस वाऀ बस्तारड य। इस भॉटार शार्ण जॉग्सी भाइल इस वह लिखे विट इस अषर्ण सेरा Just stop your bullshit Who is she shouting at? Fyansé Are they breaking up? I don't know Aunty are you breaking up with Nitin Uncle? Who are you talking to? Arya is asking if we are going to the bird century Priya Please hang up the phone and do your homework क्यों आरिया ब्रेक अब हो गया क्या बता मैं नहीं जानता मामा जी मुझे बर्ट जैंचुरी में लेकर चलो ना प्लीज ए एक अफ़ते में मेरा इंटेव्यू है और तुझे बर्ट सैंचुरी ले जाओ जा अपने नाना से पुछ ले जा नहीं वह बहुत बोरिंग है प्ल मैं प्लीज जाओ था कि बर्ट सैंचुरी ले जाओंगी पर मेरा मूद ठीक नहीं है तो इफ यू दूंट माइन इन फ्यूर फ्री क्या तुम लेकर जाओगे ऑफ कोस्ट आम फ्री ओनली इन फैक्ट मुझे भी बोर हो रहा था मैं लेकर जाओंगा थांग थैंक्यू आल स शुनते ही रेडी हो गया जाधा ही दो ने लगाइ तु कूफ आज़ाय कूफ आज़। वीवान, वीवान, येई, इनके पापरी सर्ज के काम से अफरिका गएं कहकर बच्चों से जूट बोल चुकी हूं और उस बात पर यकीन कर ये लोग खुश हैं ये खुशी उनके चेहरे से कब गाइब हो जाएगी सोच कर ही डर लगता है बहिया को गाइब हुए तीस दिन से जादा हो चुके हैं उनके साथ क्या हुआ कुछ नहीं पता जिस दिन वो गाइब हुए उसी दिन गुना नाम के गुंडे से मिले ये बात जानकर तो और भी डर लग रहा है पुलिस है कि बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे रही है सर वरुन मिस हुआ उसके पहले वो कलेक्टर से मिला था मिस हुआ उसी दिन गुना नाम का गुंडा वरुन से मिला था ये किड्नैप केस है सर आपको क्यों नहीं लग रहा है मतलब क्या कहना है तुम्हें मैंने कलेक्टर ने कुंडो ने मिलकर तुमारे भाया को किड्नैप किया है क्या मैं बच्चों को अडॉप्ट करके अपने साथ अमेरिका ले जाना चाहती हूँ बच्चे इंडियन सिटिजन होने की वज़ह से उनके पैरेंट्स की सिगनेचर चाहिए या फिर उनके डेथ सर्टिफिकेट्स चाहिए इस लाइक अम स्टॉक इं लिमबो विदावट अ कॉन्कूलूजिन दुदा केस ऐसी सिच्वेशन में मेरे लिए बच्चों से बढ़कर और कुछ भी नहीं है I want to adopt them But that bastard My fiance वो बच्चों को अनाध अश्रमे छोड़ने के लिए कह रहा है इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया Myra, लड़कियों की ममता ना देखने वाला इंसान नहीं हो सकता इस सेच्वेशन में तुम ही उन बच्चों की माँ हो यह समझने वाला ही तुम्हारी लाइफ में होना चाहिए सब ठीक हो जाएगा Hello Myra Hanson Yes क्या इक बार आप आफिस आ सकती है Okay क्या शाएगा क्याने रज़क्राइफ क्यार आउनना क्यारत की में तुम्हार की आफिस्टेएभिस करते वक्त मिलिया है इन्हें आसपास कहीं पर भी बॉड़ी नहीं मिली है उनके कपड़ों पर ब्लड स्टेंस भी नहीं है तुम्हारे भाईया उनकी वाइफ के गुजर जाने के बाद डिप्रेशन की वज़ा से एलकोहॉलिक हो चुके थे हमें इन्वेस्टिकेशन से पता चला है सर एक पर उन बच्चों को देखिये सर कोई भी पिता उन्हें छोड़कर स्यूसाइड करने की सोच सकता है आप कोई साइक्याट्रिस्ट हो सुइसाइड करने वाले का माइंडसेट कैसा होता ये जानते हो क्या तुम इस केस को सॉल्व करने से ज़्यादा आपको इसे स्यूसाइड केस बनाने में ही ज़्यादा इंट्रेस्ट लग रहा है ब्लड स्टेंज नहीं है तो सियूसेड हो गया क्या कर लिग दोगे बॉड़ी ढूनने की ज़रूरत ही नहीं है वो नदी जाकर समंदर से मिलती है कहां जाकर तलाचिले बता सकते हो बिना प्रैक्टिकल नॉलेज के बात मत करो देखिए अगर उन बच्चों की कस्टडी आपको चाहिए हो तो एक तो आपके भाया की दस्तगत चाहिए होगी या फिर उनकी डेट सर्टिफिकेट चाहिए शायद हमें बॉड़ी मिल जाएगी इस होप में इस केस को ओपन रखकर इसी तरह टाइम बेस्ट अगर करेंगे या फिर डेट सर्टिफिकेट लेकर अमेरिका जाकर अपने बच्चों का फ्यूचर संभालेंगी ये एक बार अच्छे से सोच लीजिए ये सेटलमेंट में दिखने वाला टैलेंट केस सॉल करने में दिखाईए सर इसे लोक अप में लेके जाओ हाँ लेकर जाहिए और क्या कर सकते हो यूनिफॉम अच्टे अभी, stop it सर बताइए कहां साइन करना है मैरा, are you out of your mind? ये मल्डर है जानते हुए भी ये लोग ड्रामा कर रहे हैं तुम क्यों नहीं समझ रही हो? समझ रही हो इस ले कहां किस क्लोज करतो उनके लिए प्लीज लीव दिस डैडी को किसने मारा होगा डैडी को किसीने नहीं मारा बेटा वो मम्मी के पास चले गए लेकिन मायरा अंटी तुम्हें डैडी से ज्यादा प्यार करेंगी पानी की विमुक्ती किसान की प्रदी तेलोरू माफिया का अंध होना चाहिए ए ए स्टप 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 सर आज बंद है गाड़ी स्कूल में पाक कर दीजिए आपको जाना है हमारे आटो वाले ड्रॉप कर देंगे गाड़ी स्टेशन में रखकर दिल्ली जाना है आने तक तीन दीन इहा रहेगी क्या बाई सर पर्यावरंट संग के अंदर गती बंद हो रहा है सर गाड़ी को कुछ नहीं होगा पूलिस पर पत्थर भी नहीं पेके बस में आग भी नहीं लगाया स्कूल मार्केट बंद भी नहीं करवाया यह किस तर का बंद है बॉस ऐसा कुछ भी किये बिना ही एक आदमी ने ब्रिटिश वालों को भगा दिया था सर अभी तो बस शुरुआत है दो पैर तक देखना हर जगा आग लगीगी सर वैसा करना है तो वो पुलीस या राज के गुंड़े कर सकते हैं सर हम नहीं आत्मा हत्या करने वाले किसाने सर हम हत्या करने वाले गुंड़े नहीं हैं अगर किसान हो तो आटो क्यूं चला रहे हो किसान की तरह जी नहीं सकते और पढ़ाई हम करने ही सकते एक बार वो मैप देखिए सर तो हमारी कहानी समझ आएगी पिछले तीन सालों में तेले रुके आसपास के गाउं के 900 खिसानों ने आत्मा आत्या कर ली थी सर ये आपके न्यूस चैनल्स में कभी कबार दिखाई देने वाली खबर हो सकती है सर पर वो आत्मा हत्या है नहीं थी सर हत्या थी ये 40 साल पहले एक वर्क के वोट्स के लिए शुरू हुई कहानी है एक समय में एशिया में सबसे साफ पानी की नदी तेलोरों में थी मचवारों और किसानों को एक समान रूप से जिंदगी दिया करती थी पर उस नदी पर कबजा कर कृत्रिम मचलियों का पालन बढ़ा कर एक व्यक्ति ने सारे मचवारों को अपना वोटर्स बना लिया उसके बाद सुसाइटी, लोण्स, लीज कहकर सारी नदी को अपने कबजे में लेकर उनी वोटर्स को अपनी व्यवस्ता में गुलाम बना चुकी है भजारों करोडों का सामराज्य बना चुकी है उस व्यक्ति का नाम है विशाखवानी उस व्यापार का नाम ही मत्से गंदा फिशरीज है राजनिती से व्यापार को, व्यापार से राजनिती को खरीद कर आज सारे राज्य को अपने कबजे में ले चुकी है इसमें किसानों का क्या नुकसान हो रहा है? मचलियों को डालने वाले कृत्री महार के कारण पानी खराब हो गया नदी के बांद की वज़े से पानी का स्तर कम हो गया समुद्रे की पानी के उल्टे बहाव के कारण उसके खारे पानी से लाखो एकड की खेती बरबाद हो गई कभी वो नदी ऑक्सिजन देती थी आज जहरीली बन गई है सुप्रिम कोट के ओर्डर के खिलाफ जाकर अपना कभजा बढ़ाती जा रहे हैं सर सरकार खुद गुंडो जैसा बरताव करे तो हम जैसे लोग किसको जाकर सुनाए सर मैंने बोला था ना फ्री राइड है हमारी कहाने पर विश्वास करोगे तो वही हमारा पेमेंट होगा सर सर उस दिन मैंने जो आपको कहा वो मन में मत रखिये आपको उन गुंडों से बचाने के लिए ही ऐसा कहना पड़ा उस पर छे मैनों से शूटेट साइड का ओडर है सर अगर पुलीस ही कुछ नहीं कर पाई तो आप क्या कर पाओगी सर उसे मार भी दिया तो उसकी जगा कोई और ले लेगा वैसे गदे इस सिस्टम में पैदा ना हो उसका ध्यान रखने वाले किसान हुआ आप गन इंटेव्यू देकर इस ओड़ो वाले किसाद एक चिल बियर मारिएगा मरते दम तक याद रखो के सर अलीज बेस्ट सर तेंक यू अलीज बेस्ट करतर दो कि प्रवसी आवारे की पत्रश 145 बाल हम Number 2 हमरी केसे को करतर कि अवसार 5. उनकरी को ह् वपशार ह् वपशार कर देखने nosotros कर दो तरेन में बार-बार तुमका इंसाइटी हो जाती है, पैनिक करते हो, फिर भी तुमें ट्रेन से ही जाना है इंसान को उसकी मेमरीज डिफाइन करती है उसे उनका सामना करना चाहिए, उनसे भागना नहीं चाहिए वाटेवर यार ये, वहाँ दे अ क। जसरों होका इंसान करेखर शाना करेता करता है जसरों होती है इ », एः व हौ ये वह दे। ये और न है तो, न हुआ है ए रुक जो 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 I इतिहास में टेलरू की प्रमुखता क्या है? कम से कम दस शताप्त पहले वेंगी राजाओने शासन की अपरांथ है. Can you name it tourist attraction of your place? टेलरू. सारे IAS officer का अप्रेंशी अफवा है. इस पर अपर क्या opinion है? पूरी system ही corrupt है sir, तो सारे corrupt है sir. With all due respect. क्या आप में से कोई officers हैं जो corrupt नहीं है? हैदराबाद में हुए rapist live encounter पर तुम्हारी क्या राय है? अराजकता है. कैसे? सब के लिए एक समान रूप से काम करना ही न्याय है sir. आलसी पंदेरी करना पक्षपात से चंता का न्याय व्यवस्ता के उपर का भरोसा तोड़ने का काम ही कर रही है हमारी न्याय व्यवस्ता. इस पर राजनीती ने temporary solution जो ढूंडा था, वो था encounter. अगर वही उन्रे एपिस्ट में से कोई मंत्री का बेटा हो, तो क्या उसका encounter होगा sir? Mr. Abhiram, आपके पास के गाउं में, इंटरकास्ट मेरेज करने वाली है कि युवा जोड़ी का गाउं के लोग विरोध कर रहे हैं और दूसरा गाउं एक लड़की पर ऐसे डटेक कर रहा है, पहले आप कौन से गाउं जाएंगे? जो गाउं नस्दीक होगा उसी गाउं में पहले जाओंगा sir. What's the point of this question, sir? 22 में पहले कौन सा दो आता है? मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया? कोई भी आंसर दो, वो करेक्ट ही होगा. तो वो परस्नेलिटी इंटर्व्यू कैसे हुआ, sir? या फिर सिस्टम में एंटर होने से पहले ही, राइट या रॉंग नहीं होता, ये कहकर कॉंप्रोमाइस कना सिखा रहे हो. मिस्टर अभिराम, are you challenging the integrity of this board? नो, sir. I'm challenging the integrity of the entire system, sir. तो फिर इस एटिट्यूट के साथ, उस सिस्टम में कैसे फिट होगे? फिट होने के लिए सिस्टम ही कहा है, sir. राज की अनायक, सरकारी नौकर कोट के तीन खोड़े, सम्विधान को समानता से खीचते हुए एक दूसरे की, खलती को खंडित करते हुए आगे बढ़ेंगे, तब ही ये काड़ी सड़क पर रहेगी, sir. पर सद्धा की नशे में धुद्ध ये राज की खोड़ा, अगर रास्ता भठक कर बाकी के दो खोड़ों को अपनी मर्जे के मताबिक चला रहा है, तो सिस्टम कैसे बचेगा, sir? कई लाखों लोगों को फिल्टर करके मिले हुए, वैल्योबल प्रिंट्स को सिस्टम में धक्यला जा रहा है, पर उन्हें सचाई के साथ काम करने का मौका कहां मिलता है, sir? अगर ये परस्नेलिटी इंटर्व्यू है, तो ये परस्नेलिटी वहाँ कैसे मिस हो रही है, sir? जिन्हें समाज में रहने का हख नहीं है, वो गुंडे, तिन तहाड़े मासुम बेकवसुरों की जान ले रहे हैं, तो उन्हें कंट्रोल करने वाली विवस्था ही उन्हें पाल रही है, ऐसे कुछ इंसिडेंट्स देखकर ही इस इंटर्व्यू में आया हूं, sir. उन्हें ये पावा किस ने दी, sir? चाहे वो मैं रहूं, या चाहे कोई और रहे. 75 साल से सरकार है, इसी ब्रह्मेजी रहे थे, sir. पर उस सरकार की असलियत क्या है, ये कोई नहीं जानता, sir. What's the point of this interview, sir, if not a pseudo-intellectual masturbation? Mr. Abhiram, इस temperament के साथ आप इस फिल्ड में काम नहीं आओगे. I'm sorry. Thank you, sir. मैंने भी यही रियलाइस किया. एक civil servant के साथ ego clash के वज़े से मैं इस game में आया था, पर आते वक्त रास्ते में ही समझा गया था. इस खेल में रूल्स नहीं है, बलकि ये खेल ही नहीं, बस खिलवाड है. I'm sorry, चाचाची. ये मेरे भाया की कमपाइल की हुई रिसर्च रिपोर्ट से अंकल, घर खाली करते वक्त मिली थी. मुझे तो ये पक्का एक पॉलिटिकल मुर्डर लगता है. I wish I could help. But system ही रिस्पॉंड नहीं करेगा. तो फिर मैं अकेला क्या कर सकता हूँ? मैं यूएस जाते ही डबलो एचो में रिपोर्ट कर दूँगी. आप यहां से ये केस रिओपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल? हे मामा जी घर पे आगाए. आएस बन गए क्या? इंटर्व्यू का क्या हुआ? हो ना क्या है? आपके इच्छा के मुताबिकी हुआ है अंकल. ये इंटर्व्यू में हार गया. आप जाकर वापस वोही टिकेट्स बुक कीजिए. इस बार बिजनेस क्लास में बुक करता हूँ. बाई! इटर्वाई्त। पाई के आए. पाई सुम्धेट रहे वाई. पाई प्रीया… और मेंगे आए से थे चरी बोरों वेली जोगें टो उसमारा पह्म है? बाई.. आए.. क्यूको कि मूझे priest! एक टपाप पर आउट हो जाएगा बोलागा ना? आप पर स्रेट कैच लिया ना? ऐसा तो आप नहीं बोलेते अरे ये तो अभी से करॉप्शन की इंग मान गया है यार जल बैट दे मुझे मैं ने दूँगा मैं ने जोड़ँगा बोलाना नहीं मा तेलरू की नवासी मिस्टर अभीराम ने आएट में मेक्यानिकल एंजिनियर की पढ़ाई कर गोल्ड मेडल जी दिया है पिछले चुनाव में इस यूवक ने चुनाव की विवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया था और खबरों में बना हुआ था इतना ही नहीं इस यूवक ने पहले ही अटेप में आवीसी प्रैक कर लिया है जो की काबले तारीव है इस यूवक के इंटिव्यू से कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ सारे पानल मेंबर्स इंप्रेस हो गए हैं अमेरिका की बड़ी-बड़ी कंपनियों से उनके लिए ओफर्ज आ रहे हैं सी एनी न्यू मेडिसन और वेक्सिन सेम्पल टेस्ट में सक्सेस होने के बाद ही मार्किट में इंटिडूश करते हैं पिल्कुल वैसा ध्यान पब्लिक एड्मिनिस्ट्रेटी में भी अपलाई करने पर ही वो एक मैच्छ और डेमक्रसी होगा मैं जब से केबिनेट सेकेर्टरी बना तब से चाहे जो पार्टी हो सारे देश में इंपलिमेंट करने से पहले एक ब्रिक लेवल एक्सपेरिमेंट होना चाहिए ऐसी मेरी इच्छा है मिस्टर अभी, यू आर डेट एक्सपेरिमेंट आगे भविश में UPSC कलेक्टर को बनाने के अलावा उन पर राज्य सरकार के जो भी अधिकार है उन्हें भी अपने हाथों में लेकर इसी दिशा में केंदर सरकार ने एक एक्सक्यूटिव अरेंजमेंट बिल का प्रस्ताव लाया है एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं इसलिए यह मत सोचना की तुम्हें अनलिमिटेड पावर्स मिलेंगी किसी भी पॉलिटिशन को तुम्हें ट्रासफर करने का दिकार नहीं होगा ये एक ही कमफर्ट तुम्हें मिलेगा इस प्रोफोजल के लिए पहले परियोग के लिए आई एस टॉपर अभिराम को यूपी एसी बोर्ट पश्रिम गोदावरी जिला कलेक्टर के रूप में नियूप किया गया है इस पच्छिस साल के बैचलर के काम के उपर ही इस बिल का फविश्य निर्भर करता है यह केंद्रे सरकार के नेतरित्व के अन्याय का एक और निदर्शन है इस एंटी फेडरल एंड यार स्ट्रोंगली अपोजिंग इस बिल इस रेडिकिलोस अंडेमोक्राइडिक देश की सारी शेत्रिय पार्टिया इस बिल का तीवरता से खंडन करती है तुनिया के जितने भी लोकत अंतर देश है वो इसी मॉडल पर काम कर रहे हैं असल में डेमोक्राइडिक इसी को कहते हैं विद दे सपोर्ट ऑफ दे करन्ट सेंट्रल गोवर्मेंट आटार्गेट इस तो अचीव देट अधियों और अपेड़न गया पर एक्सपरिमेंट जरूर फेल होगा ईस दूबक चेंश तूबक चेंश गोगा चेंश गोपया था जा गोगा यह तूबक चेंश गोपया था जा अजय था सब कबसे चल रहा है जैसे ही नहें पता चला सुवें यह लोग आ गए इंस्पेक्टर मैं आपसे राजनेताओं द्वारा फिजे गए उन गुंडों के बारे में नहीं पूछ रहा हूँ इसके बारे में पूछ रहा हूँ इन्हें तो दो हफ्ते हो गए सर जब ये बीमार पढ़ते हैं तो हॉस्पिटल ले जाने पर एक के जगा पर दूसरा आके बैठ जाता है डिमांड्स पूरी होने तक चाहिए जितना भी वक्त लगे टेंट नहीं हटाएंगे ऐसा कह रहे है ये लोग तो फिर हमें और ब्रिट है अज तक इस जिले के खलेक्टर का भविष्य एक पॉलेटीजन के हाथ में हुआ करता था लेकिन आज से वो यूपी असी बोर्ड के हाथों में है मतलब इंडिरेक्टली वो भविष्य मेरे हाथों में है इस बात का ध्यान रहे एस यू आल नो कलेक्टर is the supreme authority of the district and I am that supreme authority पुराने तरीके में और नए तरीके में एक ही फर्क है अब तक पॉलिटीशन के घरों में सिक्रेटली हुए सेटल्मेंट्स आज से यहीं लीगली पब्लिकली और पीसफुली होंगे चुटकी बजाता ही व्यवस्था को बदलने के लिए ये कोई सिनवा नहीं है उन्हें वो मौका देना ही मेरा लक्ष है और वही असली बदलाव होगा नया आने वाला हर कोई ऐसा ही कहता है सोचकर मजाग समझने वाले पास के जिले में अभी से ट्रांसफर करवालो वरना तुम्हारा करियर बरबाद हो जाएगा ये मेरी गैरेंटी है सब्सक्राइब मेरे रूम में आई अब तक चौदा माटस चार रेप्स कुल मिलाकर अठरा अप राध है छे महीने से शूट अट साइट का ओडर है जेल काट चुका कैदी बाहर के लोगों को और उनकी मान मर्यादा को हानी पहुचा रहा है सर उसे देखते ही गोली मार देने का कोर्ट का ओडर है सर वो तो बाहर के लोगों को अच्छी तरह दिखाई दीता है कहीं आपको कोई सिलेक्टिव विजिन नाम की बीमारी है सर जिस दिन से आप आए हो उस दिन से मेरी परिमिशन के बिना मेरे स्टाफ को बुला कर उन्हीं के सामने साफ साफ मेरी बेज़त ही कर रहे हो यानि अब ये लुका छुपी किसलिए अच्छे से बात करते हैं नाम गुना को टच किया तो विशाखावानी से वार डिकलेर करने जैसा ही है ये गुना के साथ-साथ उसे मारने वाला भी समाधी में चला जाएगा ये बात गाउवाले सब जानते हैं इस ट्रांसफर से हमें कौन बचाएगा सर इस ड्यूटी के साथ-साथ घर में बीवी बच्चों को संभालने की ड्यूटी भी है हमारी सर एसपी सर आप अज़ेंटली आजी से बात करके दूसरे जिले में ट्रांसफर करवा लीजिए घर की ड्यूटी संभालिए अब जाहिए अब जाहिए सर गुना कहां रहता है मैं जानता हूं सर अगर आपका सपोर्ट मिले तो मैं हिम्मत कर सकता हूं सर गुना को शूट करने वाला मारा जाएगा ना चलो वो मौत कैसी होती है मैं भी देखता हूं कर वाला मारा जाएगा नाएगा ठावपका संफे टेरा मारा जाएगा हूं कर सकता हूं कर राएगा धाइब जाएगा भो वो मौत का फित्या तर लीजिए प्रावा तो खाओ कर दो एका लाओ कि रहें तो अप्टाओ कर दो एक दो एक पाओ कर दो एक दो एक प्रवादा आज का दो एका है सुधाकर उस टेपार्टमेंट वाले ने भाई तुम्हें मारने के लिए दो कुत्ते निकले है ऐसा बताया कब तक निकले सारे कुत्तों का क्या हाल हुआ यह बताया नहीं क्या तुझे पूछा तो उसने क्या जबब दिया हम क्या बताये भाई तुम करके दिखाओ ना दो आदमी और दो बंदूक सब कुछ खत्प कर दोगे क्या प्रूप तुम कर्क्षिए तुम है कि प्रड़े किरहें सकी भौ .. किरहilateстранавно किरहें है किरहें सकी है करो किरहें सकी है किरहें रौ held絡 है! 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 हाँ! प्राइन प्राइन अघ्ट । रह मुझे छोड़तू सर आप क्या हाद जोड़ता हूं सर एक बात बिल्कुल साहिक गई तुने नहीं सर जान बहुत नाजुक चीज है उफ करते ही बुझ जाती है चाहे वो तेरी हो या मेरी हो इसर रुबार नाज चलोओ एकांग चलो जडोगाँ सर माईरा माईरा इनके साथ तो बच्चे भी होंगे जाकर देखो ये सर्थ माईरा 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 दोक्टर दोक्टर निर्बंद से मिली लड़की एक एनाराई है पता चला कि आज सुबद तीन बजे एनकाउंटर आपरेशन पूरा हुआ है ऐसा पूलिस पता रही है आगे के जांकारी के लिए अपता इलाज कुरा खरवाने के बाद अमेरिका वापस लौट रही थी और फिर रहे गुना को खोश लिया है और वो आठारा केसिस में मुख्या आरोपी है जिला कलेक्टर मिस्टर अभिराम के आते ही उन्होंने अभिराम ने चार घंडे की महलत दी है उसको मल्टिपल फ्रैक्शर है और उसके सीर में लगबग 40 ठांके लगेंगे बट शेंज लगी शेंविल सर्वाइब पर उसको बार बार टॉर्चर करके रेप किया गया है अज बार बारा को सिर्छ क्यों कास्षए करना करना आच घर आढी है क्या एच़ के और बच्छ करते हैं कि आएब चलाँ परtu मार डादा सर क्यों मार दिया और बोडिस को कहा भेखा गुना के अलावा कोई नहीं जानता है सर नाली के केड़े हैं सर अभी मार देता हूँ एंड काउंट्र बता देंगे सर भाकर भूलना मत आज हमारे घुसे में न्याए है मार देंगे करल उस एस्पी जैसा कोई किसी और केस में असली आरोपी को छुड़वाने के लिए इसी तरह एंकाउंटर के नाम से मासूमों को मार डालेगा रोक पाओगे क्या रोक पाओगे क्या तुम अन्याए होने वाले हर बार कानून को अपने हाथों में लेकर चनता पुलीस मीडिया अन्याए व्यवस्था को कंट्रोल करते हैं तो इसे व्यवस्था नहीं कहते कोर्ट और्डर से गुना जैसे आरोपी को मारने के लिए बिना कोर्ट में पेश की आरोपी को मारने में जो फर्क है वही व्यवस्था है सारे गुनाकारों को कोर्ट में प्रेसेंट करो लोग भूलने से पहले ही इन्हें सजा दिल्वा दो अगर और कुछ करोगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा सीम सबका कौन वै आ रहा है रास्ता क्लियर जान को खत्रा नहीं है फिलहाल वो अनकॉंशियस है केस कौन हंडल कर रहा है डॉक्टर डारेक्टली कलेक्टर साहब हंडल कर रहे है आप लोगों का काम है आप ही कीशी है ओके सर गोपाल ये सर तुम यहीं रुको और सब कुछ संभालो ओके मैडम प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कहा था और इसने कले में बान दी नालायक कहीं का पहले तो इस हास्से से जूज रही विक्टिम जल्दी से ठीक हो जाए यही प्रार्थना है इस इंसिडेंट में पकड़े गए सारे गुनेगारों को कड़ी से कड़ी सजा मिले नियाए विवस्था को यही विंति करती हूं गुणा को हमारी पार्टी ने पाल पोस कर रखा है विरोथी पार्टी तो यही प्रचार करती है वो छे महिने में जो काम नहीं कर पाए वो हमने छे हफ्तों के अंदर-अंदर ही करके दिखा दिया इस हिसाब से गुणा को किसने पाल पोस कर रखा था यह आप भी समझ किया था पर उन्होंने ही इस operation को आगे बढ़ कर अंजाम दिया इस पर आप क्या कहना चाहेंगे किस ने कहा है यह हमारे सरकर ने किया हुआ एक सीक्रेट ऑपरेशन था और कलेक्टर अभिराम हमारे चेन ऑफ कमंड का एक पासिंग पॉइंट है बस राष्ट्रो के सारे माफिया का अंत करना ही हमारी पार्टी का लक्ष है और वो इस एंकाउंटर से शुरू हो गया है सारे राष्ट्रो में इस तरह के काम क करके हम राष्ट्रो में शांती फैलाना चाहते हैं माडम उस लड़की की हालत इस वक्त बहुत ही खराब है हम बस ये प्राड़त ना कर सकते हैं कि वो होश में आ जाए और कुछ नहीं पॉलिटिकल लेडर्स हमारे डिपार्ट्मेंट को फ्रीडम देंगे तो रिजल्ट्स कैसे होंगे यह आप सभी ने देखा है हम चाहते हैं कि आगे भी ये सपोर्ट ऐसा ही चलता रहा है इस एंकाउंटर के मामले में सर तुम दिख लो सर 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 जस्ट अ मिनिट सर सीमजी न आप ही फाइना अथारिटी है सर यह कौन है दुनिया में कहीं बर्भी युएस सिटिजन्स पर क्राइम होता है तुम आप के अंसुलेट असिस्टंट की हेल्प करना उनकी ट्यूटी है और उनका साथ देना हमारी ड्यूटी है अनी कंसर्न्स अब नॉट अट अल सर लो प् अब्लूट रखे स ब चाहिए यूटाओ अट्वरू अपान का जब देना है? की अब्लूट अखे अटेकर बस्ट गहां? प्रेस्क्रिप्शन किस ने दिया था? चीफ डॉक्टर ने दिया है इसे लिखने वाले आप ही हो ना? सर वो कोई गलती से हो गया सर सिश्टर निकाल दो निकाल दो से प्लीज गेट अन्यू सलाइम इंसानों की जान जायासी गलती को गलती नहीं कहते है बाहर चलिए अप सर यहां क्या चल रहा है मैं अच्छी तरह समझ चुका हूँ अब जाकर दूसरे पेशन्स को संभालिए कौन हो तुम यहां क्या कर रहे हो विशाखावाणी जी का पीए हो सर लड़की के प्रोग्रेस का ध्यान रखने के लिए का है प्रोग्रेस यह बात है अप सर लाँ प्रोग्रेस कर दो कर दो कर दो सब्सक थर में Maira, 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 please listen, please listen, please listen, sir, please understand, you can't go, you can't go and sir, please understand. This is what's going, she is calling, let me go. What the hell is that? Hello, madam, halat hata is out of hand, she is inside. एक उन लोगों ने जिस थरह अरन को मारा था हूं वैसे मुझे भी मारना चाहते थे मैं लड़की हूँ ना इससे लिए इस तरह मारने की कोशिश की मुझे कंट्रोल करने के लिए मेरी आखों के सामने बच्चों को इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज मंदा हॉस्पितल में जो रेप विक्टिम है माईरा हांसन उन्हें अभी-भी होश आ गया है ऐसा डॉक्टरों का कहना है लोग माईरा हांसन की तबियत के बारे में अपडेट जाने के लिए बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं माईरा मुझे बसे एक बात पता हूँ तुम अन डॉक्यूमेंट्स के साथ अगरी बार किससे मिली थी मैं यूएस चाहती ही डबलू एचो में रिपोर्ट कर दूँगी आप यहां से ये केस रियोपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकर इंक वहां से लेयोग के साथ अनौरी बार किसस्वेद कर दूप आपे इंक Pot Crог Extrude ये देश का सबसे भायानक रेप है ये सिर्फ एक लड़की पर हुआ रेप नहीं है, हमारे 75 साल के लोग तंदर पर रोज हो रहा रेप है, प्रकृति, पर्यावरन, प्राणों पर हो रहा रेप है ये, इस रेप में विक्टिम एक नहीं है, बलकि माइक्स, कैमरास पखड़ कर खड़े रहने वाले आप लोग, ये सब देख कर सुनकर भी कुछ ना करने वाले लोग, इस रेप में सजा पाने वाले गुन्हेगार चार नहीं है, बलकि एक सामराज्य ही है. इस इस माइ वाइफ राधिका, छे महीनों से बिना के और होने वाले एक नसूं की बीमारी की शिकार हुई है, आज इसकी दढकने रुक गई है, मेरे लिए, मेरे बच्चों की लिए, धड़कने वाला दिल, मैं आशिरम मेडिकल कॉलिज में नियोरोलची डॉक्टर और प्रोफेसर का काम करता हूँ, कॉलिज में पढ़ाई के दौरान ही, मैंने और आधिका ने शादी कर ली, मैंने जब से प्रैक्टिस शुरू की है, मैंने किसी को ना समझाने वाले नसों की बीमारी से बाधित होने वाले केसिस फेस की है, महीने तर महीने और पेशिंट्स का काउंट पढ़ता ही चला गया, हमारे जिले में अब तक 3,000 केसिस रजिस्टर हो जुके है, मेरी वाइफ पे इस बीमारी से सिख हुई, तभी उसके बारे में एक क्लू मिला, इस बीमारी से बाधित सारे पेशिंट्स में एक कॉमन हैबिट होती है, हर रोज फिश खाने की, वो फिश तेलरों में बढ़कर मच्से गंदा फिशरीज के जरिये डिस्टरिब्यूट होती है, तेलरों में असी टकका फिश टैंक्स मच्से गंदा फिशरीज के लीज में ह टॉपस में बचे हुए वेस्ट को मरे होए जानवरों के एक केमिकल में पिगलाकर मचलियों को आहर के रूप में देते हैं मचलियों जवदी से बढ़कर ज्यादा मुनाफ़ा कमाने के लिए वो ऐसा करते हैं तीस साल से इस नदी में मचलियों के इसी तरह से पाला जा रहा है इसके करण सारा तेलरो, सीला इस नाम के बैक्टिरिया से मर चुका है ये बैक्टिरिया नदी के हर मचली के अंदर है काफी हद तक हमारे खाने से पहले ही वो बैक्टिरिया मर जाता है पर कुछ रेयर केसिस में वो जिन्दा बच जाते हैं और डेरिकली ब्रीन पर अटेक करते हैं इस बीमारी से आने वाले हर पेशिंट में ये बैक्टिरिया पाया गया है पंचियों की संख्या कम होती जा रही थी तो पंचियों को जीवन ना देने वाली नदी इनसानों को जीवन कैसे दे पाईगी आसपास के लाखों एक रखेत बरबाद होने का कारण और किसानों के आत्मात्याओं का कारण भी ये पुलिशन ही है सिर्फ नाम के लिए ये च्छे नदी का पानी है पर ये पानी पीने के या उप्योग करने के लाहिए ये गंदगी आसपास के लाखों जिंदगी उनको इंफ्लूएंस कर रही है और इसे निकलेट करके बैठना एक जंदा लाश के जैसा है अटरा साल की उम्र में यूए सिटिजन शिप छोड़कर इंडिया में पढ़कर यहीं पर सेट्ल हुआ है इन रिपोर्ट से एक्शन लेने के लिए भारतियता अपने मूँ पर लपेट कर भारत देश को अपने कंधों पर ढो रहे है अपने ओफिशल से मिला ये असली इंडियन वरुन हैंसन हमारे डीसी से मिलने के बाद वो कहीं दिखाई नहीं दिया उसी डीसी से मिलने के बाद इनकी बहन फिलाल हॉस्पिटल में इलाज पा रही मायरा हैंसन वो भी फिर दिखाई नहीं थी सर मैंने अपनी ड्यूटी की थी ओफिसर्स को इंफर्म किया था यो नट पोस्में मिस्टर नशरत नट पोस्में जिम्मेदार डीसी होने के नाते एक मरन कांड में आपका रिस्पॉंस इतना ही है सर वो रिपोर्ट बेसलेस है रिसर्च खलत है हमारे पबलिक हेल्थ अफिसर ने काउंटर रिपोर्ट गी थी सर सर वैसे रिपोर्ट बनाने के लिए कहने वाले भी डीसी साब हैं ऐसा करने के लिए मुझे भी ओपर से ओडर आये था सर और जाये रिपोर्ट प्रहाए ते रिपोर्ट आये सिर्डेस्ट आये रिपोर्ट आये साथ आये साथ प्रुप लिए साथ के लिए वाले इसर भी कर्या है कि येसर? कि नीच्छे और डाविन की दुनिया में बापू और हल्दान कर एक बापू ने मेरे पिताजी को गिफ्ट किया था दूसरा मेरे पिताजी ने मुझे गिफ्ट किया इससे ज्यादा मेरी इन के लिए और कोई वैल्यू नहीं है प्लीज बोली क्लीव करा जंम देने वाली महा की तरह होकर A किसी की जान कैसे ले सकती है ओक के कि फिलोसॉफी के बार में बात करने आय हो या अपनी प्रॉबलम के बार में बात करने आय और टेलूरू से जो प्राण आपने निकाले हो उने वापस लोटाये यही यही मांगने आया हूं। क्या कहां। लेकिन जो प्राण निकल चुके वो लोटते नहीं। अपनी मुठ्थी से मुक्त कर दोगी तो तेलरू में प्राण वापस आ जाएंगे। यही प्रकृती की शक्ति है। पर तेलरू के सहारे धाई लाक वोटर्स जीते आ रहे हैं। फिर उनके प्राण का क्या होगा। उनकी जिंदगी के बारे में सोचकर ही यह प्रोपोजल लाया। अपोजिशन जा पावर में था तब तो ऐसा नहीं हुआ। अब हो जाएगा ऐसा लगता है तुम्हें। तो फिर एक्जेकेटिव होने के नाते खुद से यह एक्शन लेने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है माडम। ऐस पर कॉंस्टिउशन कानुनी सभा आदेश के मताबिक ही। उद्योगियों को काम करना चाहिए लगता है यह बात भूल गए हो तुम्हें। एस पर कॉंस्टिउशन कानुनी सभा आदेश मारण उमका कारण बनता है। तो उद्योगियों को फॉलो करने के जुरूरत नहीं है। फॉलो करेंगे तो आप जैसे लोग हिटलर बन जाते हैं। हिटलर हो या गांधी सब जन्ता की ताकत से ही लीडर बने है। और जन्ता मेरे साथ है। जिन्दगी और मौत का फर्क बता चलने के बाद। जन्ता जिन्दगी को चुने की मैडम। आपको नहीं। चला तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ। राश्ट्र में पहली बार कॉप सूसाइटी का निर्मान करने वाले एक फ्रीडम फाइटर की कहानी। असली लोग तंत्रा लोकल गवर्नस में ऐसा लोगों को भाशन दिया करता था। लोगों की जिन्दगी सवाने के लिए कम्यूनिस्ट जंडा लेकर सड़क पर निकल पड़ा। सब को सुनने के बाद, इलेक्शन से पहले ओपोनन्स ने डाली हुई खांस खाकर, आने वाले पाच इलेक्शन्स में उसे डिपॉसिट भी ना मिले इस तरह हरा दिया। उन्हें ही लोगों ने एमेजंसी का सामना करते हुए पुलिस की गोली बारी में अपने दामात को खो दिया। तेरा मही ने जील में सड़कर लावारिसों की तरह मौत को गले लगाया। उस इंसान का नाम है हनुमंत्रा। उनकी बेटी का नाम है विश्याखवाणी। पिता के लाश को चिता देते वक्त गर भी नी थी। उस दिन उसने चिता को आग लगाई, अपने पिता के लाश को नहीं। बल्कि पिता के अंदर समाई सच्चाई को आग लगाई। और उनकी लाचारी को, उस आग को अपनी सीने में रखकर, अपने पिता को हराने वाले तंत्र को अपनी मुठी में रखकर, जीते हुए जी रही हूँ आज। मतलब, जनता को उल्लू बना कर जीना ही आपका तंत्र है। एक काटूनिस्ट के बनाय हुए एक घटिया काटून को, प्रिंट करने से मना करने वाले एक तमीलियन पर, घुसे से बॉम्बे से साउथ इंडियन्स को मार कर भगाकर प्रचानायक बना, और उसके कुछ साल बाद तक, नौर्थ इंडियन्स को अपने राज्ये से भगाकर, राज के शक्ति बन चुका था, वो फैसिस्ट फैमिली, आज उस राज्य के रोलिंग पार्टी है, जाती के नाम पर हमारे देश को अलग-अलग करने वाला हर एक गधा एक नायक है, सबसीडी के जरिये सबको आलसी बनाने वाली हर पार्टी एक रोलिंग पार्टी है, जहां अज्यान इकठा होता है, वहीं धोखा पैदा होता है, कलेक्टर, मौत क्या है और जिन्दगी क्या है, तुम समझाओगे तब भी वो नहीं समझेंगे, तुम्हारी आखे गंदी नदी को देख सकती है, और मेरी आखे पूरे मेले समुंदर को देख रही है, डार्विन के कहने के मताबिक, बंदर ही आगे चलकर इनसान बना है, किसी भी लोक तंत्र में, अट एनी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम, अस्सी प्रदिश्यत वोटर अभी भी बंदर है, इस होश्यार माइनोरिटी के पास, उस वेवकुफ बंदर के पास, एक ही पावर है, वोट, और ऐसी विवस्था से क्या मिलेगा, और आजकता क्या लावा, उन में से जो भी उस बंदर को चाला किसे सिखाएगा, वही उस पिरमिट पर होगा, और इसी ले चाहे कोई भी डेमोक्रिसी फंक्शन हो, तुमारा जो इश्यूए उस पर मेरा एक्विशन सिंपल है, नदी के कारण बादित हुए लोग केवल एक लाग है, अलाप आने वाले वोटर्स की संख्या धाई लाग है, यही मेरा हिसाब है, और इस प्यूर ले डेमोक्राटिक, इस होल थेरी में आप एक छोटा सा लोजिक मिस्स कर गी मैडम, इंसान यहां से यहां तक, चेंज तो हुआ है, करेक्ट है, पर इस चेंज को चलाने वाली एक शक्ती है, मनस साक्षी, आज आपके सामने खड़े होकर सवाल पूछने वाला, मनस साक्षी, इस वर्जन से नेक्स्ट वर्जन के इंसान में बदलने के लिए, आपको एक हफ़ते की महलत देता हूं, अगर तब तक आपके मन में बदलाव आया, तो उस रास्ते पर हम एक साथ चलेंग वरना इसी पहाड से नीचे गिरकर जरित्रहीन हो जाएंगे आप, बिलकुल हिटलर की तरह And by the way, मेरी फिलोसोफी आपके बढ़ी हुई, डाविन नीचे नहीं सिखाई हुई है पर आपको उन परिणामों के खबर नहीं है, और मैं उन परिणामों को देख रहा हूं पर आपको उन परिणामों को देख रहा हुई है पर आपको उन परिणामों को देख रहा हुई है अलग अलग करके प्रांथिया पार्थि को मिटाने के लिए केंद्र सरकार चाल चल रही है उसका एक भाग ये नया कलेक्टर है जो तुम्हारी बली चड़ा रहा है इस कैम में मुझे फसानी की कोशिश में वो तुम्हारी पेट पर लात मार रहा है इस पल से मच्यक गंदा फिशरी इस मेरा नहीं है तुम्हारा है इस कंपनी में हर एक मच्यकार एक समान का हिस्सेदार है विशा का वानी जिन्दाबर विशा का वानी जिन्दाबर आप गुस्से से रास्ता रोको के ये जानते हुए भी आया हूँ क्योंकि इस नदी पर आप सभी का हक है पर अभी भी क्या वो नदी आपकी ही है चालीस साल पहले आसानी से या मच्लियां फकड रहे थे तब तक वो नदी आपकी थी पर जब जीवन देने वाली इस नदी को लीस पर छोड़ दिया गया उसी दिन ये आपके हाथों से निकल गई या फिर मुझे बताईए आपने इससे क्या पा लिया एक के काम पर चार खाते हुए अपनी बढ़ोत्री में आप ही अर्चन बन रहे हो अपना आलसी पन यहां लेटा कर रखे अपने बचों को भी विरासत में दे रहे हो इस बांद को तूटने से नुकसान आपका नहीं होगा आपको इस चक्र में भसा कर आपसे दस गुना ज्यादा कमाने वाले इस सोसाइटी के प्रेसिडेंट्स आपसे हजारों गुना ज्यादा कमाते हुए आपके भविश्य पर सिंघासन डाल कर बैठी हुई वो न्यूकता है आपका डर, अग्यान, मासूमित, विश्वासी उसके सिंघासन के चार पैर हैं उस सिंघासन को बचाने के लिए, अपने गुनाहों को छिपाने के लिए आज आप सभी को उस कमपनी में भागीदार बनाया गया है पर उसका लाब कभी भी आपको नहीं मिलेगा, यहीं सच है इस नदी में क्या हो रहा है आप जानते हो वो गलत है यह भी जानते हो पर उस जाल से निकल कर पहार देखने के लिए डरते हो किस लिए डरते हो, आखिर किस लिए डरते हो आलस के लिए, या न्याए के लिए सौ साल पहले वेंगी राज समराचे को बचाने के लिए बोरी सासे आये वीर हैं तुम्हारे दादा और परदादा तुम्हारी तरह हर बात और बदलाव के लिए वो तो नहीं डर गए थे ना एक बार डर नाम के इस बांद को तोड़ कर देखिए तो सिंगहासन के पैर टूटेंगे इस मा की हदकडिया खुल जाएंगी देलूरू में एक बार फिर जान आएगी तुम्हारे साथ साथ वन किसानों को भी जंदगी मिलेगी आसानी से मचलियां फकड़ने की शक्ति आप सब में है कुल वृत्ति के आगे आपके बच्चे भी अपनी शक्ति के मताविक आगे पढ़ेंगे मैं यहां आया इस नदी के लिए ही नहीं बलकि आपके भविश्य और आपके बच्चों के भविश्य को भी बचाने आया हूँ तो आप रोकोगे या रास्ता दोगे मर्जी आपकी है और आपकी इजादत के बिना यहां से एक कदम भी आके नहीं बढ़ाओंगा और एक बांध भी नहीं तोड़ूंगा कर दोड़ूंगा झाल झाल ए कलेक्टार तुमने कितना लिया इनसे ये नदी हमसे चीन कर तुम उन लोगों को देना चाहते हो क्या अब ए घौचो और कितने साल तुमारी चलेगी हाँ आओ देख लेते हैं चलो रहे मार देते हैं ने बोड़ेंगे ने किसी को चांस में मार देंगे ए? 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 आओगे ए? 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 लोड़ें ए? ए?цы पाका हाँ खखश़ां भाँ जर दर दो पॉजएम पॉचो डर क्पर ड्रा टास्ट बड़्यग जो टो बड़क्र माँवार इसका बड़यार शबने गुचो बड़कर में ठीक निधनना दो झात बुटूप जह शुचो जूए्ट होग रखश्टा समय का फूप लो बार भोचो जाग क तोर दो दो, है! झालो, हैत फराशन दो जो, गचो, जो! बाँ जग다 हम इस कि việc ही चाँ जो हो झाँ है याँ जग। हीो फर डभा एघ फर जड़ जगिस है पर दालों! दख एक जाओ! बातलया, चाहिए प्रोजिशन, वाया! जाँ छाहिए! बेखे लेखे, बेखे, अवाया, वाया! कर दो कर दो कि अजयों कि रख़ा है झाल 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 क्या हुआ इस दुरखटना में कुल 15 लोग मारे गए हैं और 22 लोग घायल हुए हैं शांती कायम रखने के लिए टेलरू के ग्राम में और आसपास की जगहों पर 144 सेक्शन लागू कर दिया गया है कलेक्टर अभिराम को UPSC बोर्ड ने सस्पेंड कर दिया है इस संघटना से रेजिसलेटिव कंट्रोल से एक्जेकेटिव ब्रांच को अलग करने की राय केंद्र सरकार के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा कर रही है प्रजा की समस्याओं के बारे में कोई जानकारी ना रखते हुए गैर समेदाराना काम कर इस मौत को अंजाम दिया गया है ऐसा कहकर कलेक्टर अभिराम का कई राज़किये पार्टीज के नेताओं ने विरोध किया है मैंने पहले ही कहा था कि कलेक्टर अभिराम फेल हो जाएगा केंद्य सरकार ने इस संघट्टा में तुरंद फैसला लेने के लिए सुप्रीम कोर के अंतरगत एक ट्रिबिनल का आयोजन किया है तलरू स्काम को कवर अप करने में कलेक्टर अभिराम के पिता का होना भी एक विशेश बात है अब ट्रिबिनल का फैसला क्या होगा असेजी का इंतिजार है हलो गुस्सा आ रहा है ना पर मुझे तो तुम पर इस वक्त तयार ही है ऐसा लग रहा है कि मेरे पिताजी लोट कर वापस आये तुम्हें जिस परिडाम की खोज है वो तुम्हें जंदा में कभी नहीं मिलेगा इस देश में कोई भी आरो के बढ़ाई, व्यवसाय, परियावरण, इकोनॉमिक के बारे में नहीं सूच रहा है उनकी सोच सिर्फ जाती मतभेद उस वक्त की जरूरत को पूरी होने तक सिमित है उनका बदलने का इरादा नहीं है और बदलाव लाने का हमारा को इरादा नहीं है तुमने गुणा को मारा पर मेरी कोई प्रदिकरिया नहीं दी जानते हो क्यों क्योंकि उस बांद पर हजारों गुणा मौजूद हैं। फर्स्ट फेलियर है ना। बहुत दर्द देता है। दीरे दीरे आदत बढ़ जाएगी। हर फेलियर हमें असलियत के और खरीब ले आता है। और विवस्त हमें मिला देता है। हेलो दीदी। अभी। पापा अभी तक घर नहीं लोटे। बहुत डर लग रहा है। पापा किसानों के साथ गये हैं अभी तक नहीं लोटे। तुम खबराओ मत मैं देखता हूँ। अभी वाट्स हैपलिंग। माइरा डोर लॉक किसी को भी आने मत देना। अभी। कृष्ट कृष्ट अभी। लुब दो अभी। कर दो, कर दो, कर दो! रहने दो! रिश्वत लेकर घलत नहीं करूंगा और अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लोंगा स्टेव और्डर किसी भी वक्ता सकता है लेट्स स्पीड अप देख लो सारे एक्स्प्लोसिफ सही जंग से लगे हैं कि नहीं आस पास के बिल्डिंग्स को नुकसान न पोचे जीरो टॉल्रेंस कुन प्राब्लेम हा बेना शाइब आमीश अप देखने ने वो यह क्या मजाग चल रहा है हमने आपको नोटिस भेजा था लेकिन बिल्डिंग बनती रही हमें इसे गिराना होगा सार अले छोड़ना तु किससे बात कर रहा है तुझे पता है राहूल सेंगुपता के साथ मैं चीफ मिनिश्टर का भती जाहूं और इस शेहर का सबसे बड़ा बिल्डर आई नो सर तेरी प्रॉब्लम क्या है? क्या चाहिए? I just want the building to come down, sir क्या बात कर रहा है? पूरा बिल्डिंग इरा देगा? पर ये बिल्डिंग पार्क पर illegally बनाई गई है सुन तुझे बिल्डिंग में दस फ्लट दे दूँँगा छोड़ दे इसे रिश्वत लेकर घलत नहीं करूँगा अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लेता है You happy? खुश हो ना? Ready, sir On count three नहीं Evacuate हो गया ना? One ऐसा मत करना तेन कितने के बाद दसरात Three Trigger The WP call क्या हुआ ट्रांसफर ओर्डर है क्या इससे जएधा क्या हो सकता है गुरू जरा उसे देखो वो चाहिए क्या तुब है आओ बिल्कुल वो तुम्हे मिल जाएगी अबको तो चाहिए किस टाइब के चाहिए पोलो यह बाजुवाली चलेगी नहीं चाहिए आपने देखा नहीं पापा एए खेल का मतलब बिना देखे कि यह गलतियों को सुधारना है विटीचिस करेक्टर जीतना है तो एक बार हो गिए कम आउने तूसरी कंपार्पर में शिफ्ट होते हैं नाची एक्स्क्यूज मी करें दी में बात करेंगे और दरवाजी के पास जाके पीएंगे जाओंगा शरूर जाओंगा वस मुझे थोड़ा सा दूस मिल जाएगा पीने को एप में देल में अर। इसम भाट। रुचा भाट। डुचा भाट। रुचो भाट। शरी जो भाट। यह भाट। भाट। तो आए एचे वो नचे। रखे अवे पराव लुटेब घडए नचे बाज़ प्रॉटो नचे लेखे बाराव लुटो नचे लेखे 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 लेखे। राहुल सेन गुपता ने तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजा है सिस्टेम के साथ खिलवार नहीं चलेगा वो तुम्हें मारना नहीं चाता वो वस तुम्हें तोड़ना चाता है अब तुम्हें तूट चुके हो और हमेशा के लिए ऐसे ही रहोगे लिए जिस्टेमी नहीं है मैं आपने अपने ट्रेन में अपनी बेटी और पत्नी को खो दिया उसी ट्रेन में मैंने अपनी पहन और माँ के साथ-साथ अपने पापा को भी खो दियान मेरे पापा मुझे वापस मिर जाएंगे ये छोटी सी आस लेकर इस गेम में आया था मिस्टर दश्रत मैं आपको आप से मिलाने आया था मैं हार क्या आपका इस तरह आपमान करना मेरा इरादा नहीं था मिस्टर दश्रत I'm sorry I'm extremely sorry सोच रहे हो के एक गुण्डे ने मेरी पत्नी और बेटी को मार दिया तो मैं हार गया वो राक्षस तो पूरी दुनिया में है पर उन्हें विवस्था सजा देगी या फिर पालेगी सवाल ये है मैं वहाँ ट्रेन में नहीं हारा था मेरी असली हार तब हुई जब उन्दरिंदों को साथ लोगों के सामने दो मासूमों को मारने की सजा सिर्फ दो महीने हुई कोर्ट रूम में फैसला सुनाते वक्त राहुल सेन गुपता अपनी मुझों पर ताओ देते हुए हसते हुए मुझे देख रहा था उस दिन सच्चाई को तिल तिल मरते हुए देख कर जी रहा हूँ आज जो हुआ वो इस लाश का अंतिम संसकार है बेटा मैं जानता था कि तू अपनी जगे पर बिल्कुल सही है तुझसे कोई भी गलती नहीं हुई पर तो इस रास्ते पर चलेगा तो मेरे जैसे ही टूट जाएगा यही सोच कर तुझे रोकना चाहा था लेकिन बेटा मैं तेरी आँखों में बेबसी नहीं देख सकता मैंने बचपन से ही तुझे हमेशा मजबून बनाया है बेटा शिद्ध से भागने वाला कायर कहलाता है और मरते दम तक लड़ने वाला वीर होता है मेरा बेटा हारा नहीं है और उसे हारना भी नहीं चाहिए तेरी चीट के लिए यह लाश कैसे कावाएगी यह बता बेटा पापा वापस मुझे राह दिखाने वाले मार्क दर्शक बनो की तेरह साल पहले वेस्ट बंगॉल बोर्ड से बाहर निकल कर एपी पी इससी एक्जाम दिया था एलरू में पब्लिक हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट मिली पहले इंस्पेक्शन में पता चला कि पीने के पानी में सील आइस नाम के खतरनाक बैक्टीरिया मौझूद है जब एक्शन लेने के लिए रिस्पॉंसिबल ऑफिसर से कंसर्ड किया गया तो उस वक्त के कलेक्टर लेट मिस्टर राज सिंग को मैंने रिपोर्ट दर्ज की थी उस हजारो करोड रुपे के बिजनस की मालिक थी मिनिस्टर विशाखावानी मेरे प्रोपोजल को ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया कि ये धाई लाग वोटर्स की जिंदिगी का सवाल है मुझे धमकी मिली कि इंस्पेक्शन रिपोर्ट को फेक बनाओ वरना तुमारा ट्रांसफर कर दिया जाएगा मैंने सुचा अगर मैंने ये काम नहीं किया तो भी वो लोग ये काम करवा लेंगे फिर मैंने रिपोर्ट बदर दिया तो उन्थी मुझे डिस्टिक्ट डेवलपमेंट ओफेसर के लिए प्रमोट कर दिया गया योरॉनर आज से ठीक चार साल पहले जब किसान बांच से खेतों की बरबादी की समस्या को लेकर मेरे पास आये थे तो मैं जरूरी एक्शन के लिए मत से पालन मंतरी शरीमती विशाखावानी से सीधे मिलकर एक और रिपोर्ट सम्मीट की थी इस पर मंतरी महोदिया ने मुझे चेतावनी दी थी कि थेलरू को हाथ लगाने से खून की नदिया बहेंगी और मुझे फेक रिपोर्ट बनाने का आदेश दिया जब वरुन हैंसन की रिपोर्ट है तो मैं प्रिविएस कलेक्टर विजे कुमार से मिला और उनसे इस मामले में एक्शन लेनी के लिए रिक्वेस्ट किया पर उन्होंने मुझे से कहा कि आने वाले इलेक्शन में मैडम विशाखावानी की पार्टी क्लियर मेजारिटी से आ रही है उनकी मर्जी के खिलाफ जाने से अंजाम बुरा हो सकता है जब फेक रिपोर्ट का आदेश उनसे भी मुझे मिला तो मैंने मजबूर होकर उसे बनाया और सम्मिट कर दिया विटनिस इस एक्सक्यूज़्ट पबिक हेल्थ ऑफिसर मिस्टर रंगनाथ अगर मैं यह नहीं करता तो मेरी जगह पर किसी और से यह काम करवा लेंगे सोचकर मैंने ही कर दिया ना फॉरेस्ट ओफिसर मिस्टर जनार्दन राव प्लेडिंग नॉट गिल्टी यूर अगर मैंने बहुत सिंपली डीसी जी के आदेशों को फॉलो किया वो काम मैंने ही तो मेरे अलावा किसी और से करवा लेंगे यह सोचकर मैंने ही कर दिया विट्नेस इस एक्सक्यूस्ट एक्स कोलेक्टर मिस्टर विजय कुमार प्लेडिंग नॉट गिल्टी यूर अउनर जैसा दश्रच जी ने कहा मेरे पास कोई रिपोर्ट में है रिपोर्ट को फेक बनाने के लिए मेरे लोगों ने कभी नहीं कहा सर विशाखावानी का इस मामले में कोई दखल अधाजी नहीं है श्रिम्बती विशाखावानी आई प्लीड नॉट गिल्टी यूर अउनर मैंने इन में से किसी भी ऑफिसर्स को इंफ्लूएंस नहीं किया है और इस बात का कोई सबूत भी नहीं है बाप बेटा मिलकर अपनी किये हुए गुनाहों को छुपाने के लिए मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं मैं पिछले चालीस साल से जनता के लिए लड़ रही हूं और जनता के लिए जी रही हूं इस कलेक्टर ने जो चाल पिछाए है उसमें फसकर मैं अपना वक्त बरबाद नहीं करूंगी इस कैम को बढ़ा हवा देने वाले डी सी जी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए कोट से मेरी यही विंती है तर कोट इस रिसेस्ट फॉर लंच अगर ऐसे ही चलता रहा तो न्याए हो चुका कर देख लिया ना कल वो केंदर सरकार को गाली दे रहे थी और आज जाके उसी से मिल गई यहां जरूरत की मुताबिक अलाइंसेस कैसे बदल जाते हैं क्योंकि यहां सारी पार्टीस का एजेंडा एक ही है लगता है इन्हें अपने साथ मिलाकर दिल्ली पार्टी गेम खिल रही है इसे लिए एक्सपरिमेंटल कलेक्टर को रखा है उनके चेसबोड का तू भी एक प्यादा है बस यह सर आपने न्यूस देखा या आई जस्ट हर्ड सर तो आप जान देएंगे किस रास्ते पर जाना है अफकोस यह सर ठीक है कौन है सर हो मिनिस्टर अब आगे क्या होगा क्या होगा क्या होगा कंफेशन करके प्यादे जेल में जाएंगे और प्लेयर्स बाहर रहे कर और एक नया गेम खेलेंगे मिस्टर अभी राम यह क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट योर ओनर ये केस एक व्यक्ति के बारे में या एक वर्क के बारे में या गंदगी में फसे तलूरू के बारे में नहीं है ये नदी ही हम है और ये नदी ही व्यवस्था है इस महीने नौ तारीक को हुआ वाइलेंस किसी के भढ़काने पर तभी के तभी होने वाला वाइलेंस नहीं था कई सालों के लैंड सर्वेस, इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स, हेल्थ रिकॉर्ड्स को फॉर्ज करते हुए इस खराबी पर उंगली उठाने वाले आफिसर्स को डराते हुए सामना करने वालों को खत्म करते हुए किसानों और मत्सिकारों के बीच श्रिमती विशाखावानीजी ने बनाय हुआ युद्ध वातावरन है वो डीटेल सारे सबूतों के साथ आपके सामने रखी है पर ये विचार उस सच के और इस जूट के बीच हो रहा युद्ध नहीं है सच के और न्याय के बीच हो रहा युद्ध है इस गंदी साजिश की वज़ा बनने वाले वो सारे गुनागार आज राज की अताकत से बचने के लिए अपनी पार्टी को उपर की पार्टी से समझाते के लिए तयार कर रहे है वहाँ का समझाता यहाँ न्याय पर होने वाला अत्याचार है Your Honor, लोग लोग तंत्र का मतलब सिर्फ वोट का हक, चिलाने का हक है बस इसी भ्रहम में पर बिना बंधे से तूटने वाली व्यवस्था ही उस लोग तंत्र की बुन्याद है ना जानते हुए अभी भी उस फ्यूडल व्यवस्था में ही जी रहे है जनता ही नहीं, बकि सिविल सर्वंट्स और कोर्ट्स भी उन रूल्स के तले घुलाम की तरह ही जी रहे है सिर्फ उपोजिशन पार्टी इलेक्शन स्ट्राटिशी को सीक्रेटली सुनने के कारण अमेरिका में एक प्रेसिडेंट को ही हटा दिया गया है पर यहां उत्तर प्रदेश में एक लड़की पर रिपीटेडली अत्याचार करते हुए अपने फैमिली मेंबर्स को मारते हुए दो साल तक असेंबली अटेंड किया एक एमेले ने यही है लोग तंत्र और फ्यूडल विवस्था के बीच का फर्क पुलीस ही न्याई व्यवस्था बनकर एंकाउंटर कर रही है तो सारा देश ताली बजा रहा है न्याई व्यवस्था के लिए इससे बढ़ा कोई अपमान हो सकता है क्या मर्जी के मताबिक गुनहेगारों को बचाते होई मर्जी से लोगों को सजा देने वाले विशाखावानी जैसे लोग ही कानून न्याई और निर्नाय बन चुके है न्याई व्यवस्था अगर अभी नहीं जाग उठी तो फिर कब जगेगी बताहिए जंता चुननने वाले लेजिसलेटर्स उस लेजिसलेशन को अमल में लाने ऐले सिविल सरवंच्थ नयाई की रक्षा करने वाली चुड़ी शिरी ये तीन घोडे जब ठीक से काम करेंगे तभी वो लोकतंत्र कहा जायगा सरकार कहा जायगा रास्ता भटके हुए उस लेजिसलेटिव घोडे को आज सामने से सवाल पूछ रही है ये एक्जेकेटिव व्यवस्था न्याय व्यवस्था भी अपने पैरों पर खड़े होकर उस घोडे पर जब लगाम लगाएगा तब ही होगा यासली रिपॉब्लेक आपके इस फैसले में बस एक ही सवाल का जवाब ढूणना होगा यारोना तलुरों में जिस दिन से ये साजिश शुरू हुई उस दिन से 133 लोग सोसाइटी के मेंबर्स वरून हैंसन की तरह गायब हो चुके हैं सौसे बीज़ ज्यादा किसानों ने आत्मात्या की है हजारों की दादात में कंस्यूमर्स बीमारी के शिकार हुएं उनकी जहां के लिए कौन जिम्मेदार है तलुरों को जहरिला बनाने में आखिर किस का हाथ है जीवन देने वाला तेलुरू और कितनी जाने लेगा और इस नुकसान का जिम्मेदार आखिर कौन है लास्ट बट नॉट दे लीस्ट ये सारे स्कैम्स चालीस साल से सबसे ज्यादा फाइदा किसे हुआ ट्रटरिती प्राण और समाज को एक समान रक्षा ना करने वाला निरने सच में इतने लोगों की जान लेने वाले असली हथ्यारों को सजा ना सुनाने वाला फैसला फैसला नहीं बल्कि वो सड़े हुए तैलुरू के पानी के समान है I rest my case, Your Honor Sir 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 अहां? टेलरू प्रदूशन पर आरून हैंसन और अभी राम ने जो एवीडेस सम्मिट किये हैं वो पूरी तरह से सच है, ऐसा टर्मिनल का मानना है सुप्रीम कोड के आदेश के मताबिक पांच काउंटर तक ही नहीं, बलकि नौ काउंटर तक ज़रूरत पड़ी तो आर्मीर की साहता लेकर सभी तेलरू के बादों को मिटाने का आदेश ले रहे हैं अर्डर, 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 उनके साथ साथ, जेपिटी कोलेक्टर दशर एक्स करेक्टर विजे कुमार, फर्स्ट ओफिसर जानारदर राव, हेल्थ ओफिसर रंगनाथन, सेक्षिन 299-300-304A 171E के तहर्ट इन सब को हम्यारे निर्धारे दिकरते हुए आज इवन कारावास की सजा सुनाई जाती है और, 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 कोट का डिसिप्लेट तोडने के जुर में इन सभी को कस्टडी में ले लिया जाए ए शप्रिक के अंदर फैसला बदल दूगी, देख लेडा अगोट इस एज़ोट इससा만 boa आभाशा क मैं जाए। नर्सी मा! छोड़ो मजे. छोडो? नर्सी मा! प्लोगो टुमलोगे पीजा चोड़ो मुझे! पापा इंप पापा ये मेरी किरफतारी नहीं बिठा है मेरी रिहाई है छोड़ मुझे लिव मिया लौर तुझे क्या निटा है कि तुझ जीत कया हरा कर रहोंगी तुझे एक हफ्ते मेरी इस फैसले को सुप्रीम कोड से बदल वातोंगी देख लेना एक हफ्ते के अदर फैसला बदल जाएगा आई विल ते वोर्लिंग इन फिस माम चटी हां चोड़ो मुझे पापागे छोड़ो मुझे माडम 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 क्या हुआ मुआ होग्या मूँआ मैं ना ही आपका दुश्मन हूँ, और ना ही आप मेरी दुश्मन हूँ. आपके पिताजी और मेरे पिताजी को तोड़ने वाली विवस्था ही, हमारी दुश्मन है. यह जीत उस विवस्था पर है. इसके हगदार आप भी हो. विशिंग यो वेल मैडम. विवस्था इतनी आसानी से नहीं बदलेगी पिटा. यह विवस्था कभी नहीं बदलेगी. यह विवस्था को तक रावार मेरे? लोगो उस तरफ चलो कोई आ तुम लो कर रहे हो कर रहे हो को लो तुम अधर रुक जाओ बांद बातने आए थे हाओ को लो किसने भेजा तुम है किसने भेजा तुम है किसान है बादित है उस नदी को छोड़ तो यह कहकर धरना किया था न और अब तुम लोगी तुम लोगी उस नदी पर बांद बना रहे हो हलो अलो एमेले यहां पर है अतों एमेलो हो तो क्या हुआ अब बोलो रहे क्यों डर रहे हो तुम लोग कि हमने ही बनाया है इसमें गलत क्या है तुम्हारी जाती के लोगूने 40 साल कबजे में रकर करोडों कमाया है हम भी 40 साल फाइदा लेने के बाद मैं की बात करेंगे क्यों भई को इस अधि counseling मेरी जाती कौनसी जाती है रे? कौनसी जाती है? क्या कर रहा हूँ? शर्म नहीं आती तुम्हें! किसे क्या बोल रहा है समझ में आ रहा है तुझे! तु खाना खाता है या खास खाता है बता! बाबू, आप जाहिए बाबू, मैं यहाँ सब समाल लूँगा, कल सुबह होने से पहले एक भी बांध बांध नहीं दिखेगा बाबू, आप जाहिए यहाँ स, जाहिए कर दो, मैं बाबू, कर दो जाहिए झाल झाल मुझे माफ कर देना पेटा मुझे माफ कर देना पेटा मुझे माफ कर देना पेटा तेलरू और समुद्र में भी पूरी तरह चान बीन करके हमारे कलेक्टर अभिराम जी की बोड़ी को लेकर आएंगे हमारे कर देना पेटा हुआ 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 हुआ